दोस्तों आईडी पासवर्ड फॉरगेट करने के लिए सबसे पहले आपको ई-डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे आ जाना है। इसके बाद आपको ये लिखा हुआ आ रहा है न्यू यूज़र, नीचे लिखा आ रहा है रजिस्टर्ड यूज़र। आप नीचे वाले रजिस्टर्ड यूज़र पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक और नया विंडो ओपन होकर आएगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे फॉरगेट यूज़र आईडी लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ सर्विस में नो ले लेंगे, अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे आधार कार्ड। आप यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर डाल देंगे, जो भी आपके आधार कार्ड का नंबर है वो डाल देंगे जिसका आप फॉरगेट करना चाहते हैं। नीचे उसका नाम डाल दीजिए, जो भी उसके आधार कार्ड पे उसका नाम है। उसके नीचे उसका डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, बिल्कुल वही नाम डालिए जो नाम आधार कार्ड पे हो, और वही डेट ऑफ बर्थ डालना जो आधार कार्ड पर दे रखा है, ठीक है। इसके बाद नीचे आप इसके डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद जो आपका जेंडर है, मेल हो तो मेल, फीमेल हो तो फीमेल, और फ़ोन नंबर वही डालना जो आपने इसमें रजिस्टर्ड कराते समय डलवाया था। कोई भी आपने सर्विस ली थी, जैसे आपने लेबर कार्ड बनवाया था, राशन कार्ड बनवाया था, या जाति प्रमाण पत्र बनवाया था, इनकम सर्टिफिकेट बनवाया था, कुछ भी बनवाया था, वो जो फ़ोन नंबर आपने दिया है वही डालना, वरना आईडी पासवर्ड आपके फ़ोन पे सेंड नहीं होगा। ऐसी ही ज़रूरी जानकारी के लिए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको अच्छी जानकारी मिल सके मेरे द्वारा। तो यहाँ पे कैप्चा डाल देना है। कैप्चा डालने के बाद आपके पास गेट यूज़र और पासवर्ड पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा वेट करना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ गया है the user ID and password has been send successfully, ठीक है। आपके फ़ोन नंबर पे आईडी पासवर्ड चला गया है। अब क्या करना दोस्तों, ये तभी पॉसिबल हुआ है जब आपने सही फ़ोन नंबर और सही डिटेल डाली थी। अब आप होम पेज पे चले जाइए फिर से, ठीक है। और आपको एक और तरीका बताता हूँ जिस तरीके से हमारे पास आईडी पासवर्ड नहीं आता है, वो तरीका भी जान लो, ठीक है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर से रजिस्टर्ड यूज़र पर जाएंगे, यहाँ पे फॉरगेट पे क्लिक करेंगे, सर्विस में नो, आधार कार्ड, यहाँ पे आधार नंबर ले लेंगे, ठीक है। आधार नंबर के बाद वही चीज़ें डालनी है आपको, जैसे नेम ऑफ डॉक्यूमेंट, अब जैसे नीचे डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद जेंडर, उसके बाद मोबाइल नंबर। अगर आप Aadhaar number, name of document, date of birth, gender या मोबाइल नंबर में से कुछ भी एक चीज़ भी गलत डालते हो तो आपका जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो कभी भी आपके नंबर पे सेंड नहीं होगा। अपनी डिटेलों को ध्यानपूर्वक डालें, ठीक है। अब देखिए मैं कैप्चा डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ मैंने क्या किया, फ़ोन नंबर गलत डाला है, बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल सही डाली है। तो मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। गेट यूज़र आईडी पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया the detail does not match. इसका मतलब जो आधार कार्ड से जो आपने डाटा डाला वो तो सही है, लेकिन जब आपने रजिस्ट्रेशन नंबर डाला था वो गलत है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये अपनी आईडी डालनी है और फिर अपना पासवर्ड डालना है। उसके बाद आप आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों अगर कोई भी मोबाइल नंबर काम नहीं करता है, ठीक है, कोई भी डिटेल मैच नहीं करती है, तो क्या करना है, आपको अपना आधार कार्ड लेके जाना है। सुबह सुबह जाना है, आठ से नौ के बीच में जाइए अपने एसडीएम कोर्ट में, जो भी नियर बाय आपका एसडीएम कोर्ट लगता है वहाँ जाकर आप वहाँ उन्हें बोलिए कि ये आधार कार्ड है और मेरा ये फ़ोन नंबर जोड़ दीजिए और मेरी डिटेल सही कर दीजिए, वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए ये काम कर देगा, ठीक है। और सही है तो आप अपना आईडी पासवर्ड इस तरीके से डाल सकते हैं।
पासवर्ड आपके फ़ोन पर आएगा, वो आईडी पासवर्ड यहाँ डालेंगे तो आपसे नया पासवर्ड बनाने के लिए कहेगा और ओल्ड पासवर्ड आपसे मांगेगा। तो ओल्ड पासवर्ड वही डाल देना दोबारा से जो आपके पास आया है, और न्यू पासवर्ड में आज कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे अपना नाम at the rate one two three या अपना एट द रेट अपना सन, कुछ भी जो आपको कंफर्टेबल लगे अपने लिए, ठीक है। न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड है वही दो बार पासवर्ड डालना जो आप बनाना चाहते हो, और उसके बाद चेंज पासवर्ड कर देना। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो बहुत अच्छी रही हो आपके लिए। आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।